कर देखते हैं और प्राइस के अंदर क्या चेंजिस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले कुछ दिनों के अंदर तो आज वह हम कवर करेंगे क्योंकि काफी टाइम हो गया यह करे हुए तो अगर चैनल पर फर्स टाइम आया तो सब्सक्राइब जरू कर लिजिए और वीडि करते हैं तो और बेसिकली इस चार्ट को भी मैं आपको एक्स्प्लेइन करूँगा कि क्यों इसको मैंने इस तरह से बना रखा है और यह फेस यहां पर क्यों है तो बेसिकली दोस्तों जब बिटकोईन की प्राइस के इंदर एकदम से बहुत ज्यादा ड्रॉप आता है और जब एकदम से थोड़ा साइडवेज चलता है और फिर आपस राइस बैक कर जाता है उसको एक तरह से बाट पैटन बोला जाता है तो यह बाट पैटन का मतलब क्या है कि यहां पर एक्जाक्टली हो क्या रहा है तो टेक्निकल अनलेसिस में बिसिकली दोस्तों एड़ टाइ काफी सारे future contracts run हो रहे होते हैं जैसे अगर आप CME का future ले लिजिए आप CBOE का future ले लिजिए या फिर आप Bitmax के longs या short ले सकते हैं या फिर Bitfinex के तो वहाँ पर भी वो काफी बार जो लोगों की positions होती है उसको close करवाने के लिए इस तरह से price को manipulate करते हैं for example अगर मैं आपको यहाँ पर chart दिखाऊंगा तो यहाँ पर एकदम से sudden यहाँ पर Bitcoin के price के अंदर drop आ गया जो लोग यह सोच के बैठे हुए थे कि शायद यहाँ पर Bitcoin resistance break करके ऊपर जाएगा Bitmex के उपर उन्होंने long कर रखा था Bitfenix के उपर तो उन लोगों को एकदम से यहाँ पर squeeze out कर दिया ताकि उनके यह तो stop loss trigger हो जाए या फिर वो loss में चले जाए और फिर जैसी यहाँ पर price नीच आए तो लोग अब यहाँ पर क्या expect करेंगे कि Bitcoin की price अब वापस और नीचे जा सकती है वापस इस level पर आई नहीं सकती तो यहाँ पर अब क्या होगा जो लोग होंगे वो यहाँ तो short करेंगे Bitcoin की price को यह सुचके कि और drop देखने को मिल सकता है market की हालत कराब है लेकिन यहाँ पर होता है एकदम उल्टा है price को यहाँ पर pump कर दिया जाता है और जैसी यहाँ पर यह pump होता है जितने short वाले लोग होते हैं वो सारे के सारे squeeze out रहते हैं इस तरह के patterns आपको काफी बार देखने को मिलेंगे जैसे यहाँ पर यह हुआ था फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर exactly वो सेम चीज हुई थी equal amount में वापिस आ गया जितने से यह गिरा था उतने पर यहाँ पर आ गया अगर वो uneven होती हैं futures especially तो वो इस तरह की चीज करते हैं तो आपको next time इस तरह का pattern देखे तो आपको थोड़ा idea मिले कि यहाँ पर कुछ गड़बड हो रही है और जो pattern यहाँ पर दोस्तों यह देखने को मिला था उसको देखके भी काफी जादा यह लग रहा है कि जिस तरह से institutions next year तक आने वाले हैं बहुत सारे amount के उनको BTC खरीदने है तो कही ना कही जान मूझ के यह price को यहाँ पर suppress करा जा रहा है ताकि BTC की price नीचे जाए ताकि अगर institutions को buy करना है तो वो तो हमिशे discounted rate भी खरीदते हैं महंगी rate पर सरफ आप याँ मेरे जैसे लोग खरीदते हैं तो वो भी आप पर एक चीज हो सकती है तो next दोस्तों आप बात करते हैं Bitcoin की Bitcoin की price देखेंगे कि Bitcoin की price के साथ चल के आ रहा है और अभी currently 3300 dollars के around यहाँ पर चल रहा है लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक काफी important चीज है जो मैं फिर से आपको यहाँ पर remind करवाना चाहूँगा जो मैंने live के अंदर भी share किया था तो यह जो charts है यहाँ पर अगर हम weekly charts के अंदर जाते हैं और मैं यहाँ पर अपने जो moving average है उनको अगर यहाँ पर open करता हूँ तो यहाँ पर बाकी जो lines है उसको तो आप ignore कर दीजे अभी जो मैंने live session के अंदर भी यह चीज़ शेयर करी थी कि जब भी weekly charts के अंदर जो weekly candles हमने ले रखिये वहाँ पर जब भी 200 moving average 200 moving average का मतलब यह है कि यह जो line है इसने past की जो 200 candles हैं ऐसी similarly हर एक week की 200 candles है उसको लेके एक average बना रखा है वो average line यह यहाँ पर है तो यह देखती हुए आ रही है कि last 200 के according क्या average एक price चल रही है वो यहाँ पर move कर रही है और वो अगर आप देखेंगे तो काफी close आ गई है यहाँ पर जो अगर आप bitcoin की price देखेंगे उसके और technical analysis के according दोस्तों जब भी price जो होती है वो 200 MA को touch करती है तो वहाँ से हमेशा एक pullback या फिर bounce back देखने को मिलता है यह आप stock market या किसी भी commodity का chart open करके देख सकते हैं किसी भी coin का आप open करके देख सकते हैं तो यहाँ पर भी अब दोस्तों की MA line है वो काफी ज़दा close है bitcoin की price के और अगर level में एक बार देखा जाए तो यहाँ पर हमको यह denote कर रहा है around 3166 dollars पे यहाँ पर है तो यही पर दोस्तों में आपको past का भी chart दिखाना चाहूंगा जो last bull run आए था major bull run 2013 and 14 के अंदर जहाँ पर bitcoin की price 1000 dollars तक चली गई थी 16 dollars से और उसका crash होके काफी नीचे आ गई थी similar pattern आप यहाँ पर देखेंगे तो almost similar ही हमको 2017 और 18 में देखने को मिल रहा है अगर आप देखेंगे जैसे यहाँ पर rise आया वैसे rise आया वैसी downfall चल रहा है और अगर दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो जब bitcoin का यहाँ पर bottom टच हुआ था 2014 के अंदर तो आप उसका भी यहाँ पर यह देख सकते हैं जो red line है यह 200 MA की ही line है although यहाँ पर पुरानी यहाँ पर दिख नहीं रही है लेकिन अगर आप इसका एक rough idea लगाएंगे तो आप इस तरह से इसकी line को मान सकते हैं तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे bitcoin की price यहाँ पर आई 200 की जो MA थी उसको यहाँ से touch करा break करा नीच आया और फिर वापस bounce back करके sideways continuation और फिर थोड़ा uptrend देखने को मिला अब similarly अगर दोस्तों हम यहाँ पर 2018 का chart देखते हैं अभी current जो situation चल रही है तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो जो 200 MA का chart है तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे जो 200 MA की यहाँ पर line है वो बहुत ही जादा close है तो यहाँ पर दोस्तों बहुत जादा possibility यह है कि यह जो 200 MA की line है इसको bitcoin की price touch करेगी और touch करने के बाद नीचे break भी कर जाएगी और break करने के बाद यह वापस bounce back करेगी और sideways movement करके थोड़ा उपर जाएगी यह यहाँ पर एक possibility है दोस्तों जो अगर past के comparison में हम देखें यह बहुत जादा probable है कि इस तरह से हो जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज में आपको और दिखाना चाहूंगा और यहाँ पर भी 2017-18 का chart है उपर नीचे 13 और 14 का है तो यहाँ पर मैं use करूंगा Fibonacci retracement को और यह usually इसी use करा जाता है कि कभी भी किसी coin के अंदर price में बहुत जादा jump आता है तो एक तरह से यह जो tool है यह indicator है आपको help करता है यह evaluate करने में कि अगर price jump करिये तो कितना correction आपको देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर मैं एक बार 2013-14 का chart लेता हूं और 12-16 dollar से हम यहाँ से bottom से start करते हैं और जब 2013 में price peak करी थी 1100 dollars हमने यहाँ तक इसको ले लिया अब अगर आप देखेंगे यहाँ पर left side में अलग-अलग percentage कर्रेक्शन की आप देख सकते हैं और अगर आप देखेंगे एक बार जब 2013 पर peak किया था bitcoin की price और बहुत major downfall आया था तो bitcoin ने जो bottom यहाँ पर बनाया था अगर आप देखेंगे 78.6% इसके और 100% के बीच में यहाँ पर बनाया था आप यहाँ देख सकते हैं जो 140 dollars के round था और similarly अगर हम अब यहाँ पर भी देखते हैं कि 2017 और 18 के अंदर अगर Fibonacci retracement को 14 से compare करें तो हम कहाँ पर हैं तो यहाँ पर मेरा आफ आइडिया लेने के लिए 1000 dollars से लेता हूँ Fibonacci retracement और इसको हम लेके जाते हैं 19,000 dollars तक तो यहाँ पर हमने इसको लगा दिया और अभी अगर आप देखेंगे 78.6%, 100% और अभी आप current level देखें हम कहाँ पर हैं 78.6 और 100 के एकदम बीच में जैसे यहाँ पर आप यह देख सकते हैं यह level यहाँ पर भी आप यह देख सकते हैं यह level तो काफी सारी चीज़े अगर हम 2013 और 14 से compare करें 2017 और 18 को तो almost हम एक ऐसे zone में शायद आ गए हैं जहां से चीज़े आगे जाके अच्छी ही हो सकती हैं और technical analysis में दोस्तों एक चीज़ काफी important है और ध्यान रखने वाली है जब आप trading करते हैं तो trading में आप सरफ एक ही चीज़ पूरे दिन देखते हैं आपको पता है है या नहीं पता है वो है numbers आप अगर exchange पर जाते हैं और आप trading करते हैं यहाँ पर आपको क्या दिखते हैं numbers तो और जब आप technical analysis के उपपर आते हैं देखने के लिए कि charts में क्या हो रहा है तो ये भी कुछ नहीं है ये भी average ही है इनी numbers के जो यहाँ पर आपको ये देखते है numbers इनी number के according यहाँ पर एक average निकलता है जो आपको idea देता है कि price के according क्या चीज़े change हो रही है तो इसलिए technical analysis काफी important होता है ये सारी चीज़े देखने के लिए और especially technical analysis के अंदर भी दोस्तों ही बोला जाते है कि past के अंदर अगर आपको एक pattern देखने को मिला तो बहुत ज़दा probability यह है कि same pattern आपको आगे भी देखने को मिले क्योंकि एक cycle है जो repeat होता है जैसे कि एकदम से bold run आएगा फिर bear market आएगा फिर bear market आएगा फिर bear market आएगा तो एक cycle है जो continuation में चलता रहता है तो similarly यहाँ पर वही चीज़ है अब यहाँ पर बात यह है कि although comparison wise यहाँ पर तो यह लग रहा है कि 2013 और 14 की comparison में देखते हैं तो काफी ज़्यादा यह लग रहा है कि यहाँ शायद bottom आगया है but we never know हो सकता है यहाँ से price और ज़्यादा नीचे भी push हो जाए या फिर हो सकता है शायद यह bottom ही हो लेकिन एक चीज़ जो काफी important है और जो मैं आपसे यहाँ पर share करना चाहूँगा कि वो यह है कि अगर आप bitcoin के shots देखेंगे shots अगर आपको नहीं पता है तो leverage trading जो platform होते है जो speculation की उपर चलते हैं जैसे bitfenix के अंदर भी है जैसे bitmax की उपर भी है direbit ऐसे करके काफी leverage trading exchanges है अगर बिटकोईन की price उपर जाएगे तो उसके उपर वो speculation पैसे लगाएगे अगर चली गए तो पैसे कमा लेंगे अगर उनको लगता है नीचे जाएगे तो उस पर वो speculate करेंगे और नीचे गई तो वो पैसे कमा लेंगे तो यहाँ पर अगर आप bitcoin के shots देखेंगे अगर आपको यादो और मेरे पुराने आप videos follow करते हो तो मैंने पहले भी काफी बार ये चीज़े आपसे मैंने share करी है कि कैसे ये चीज़े बहुत ज़्यदा important play out करती है तो last जो all time high था bitcoin की shots के अंदर वो around 40,000 BTC का यहाँ पर था लेकिन अभी अगर आप current situation देखेंगे तो यहाँ पर bitcoin की जो shots है उन्होंने all time high बना लिया which is like 42,600 आप देख सकते है थोरे time पहले शाद 43,000 था यह जो बहुत ही ज़्यादा high है और ऐसे situation में जो लोग होते हैं, exchanges होते हैं leverage trading platforms होते हैं वो कभी नहीं चाहते हैं कि ज़्यादाता लोग पैसे कमाए अगर यहाँ से bitcoin नीचे जाएगा तो यहाँ पर यहाँ पर उल्टा हो गया और bitcoin की price उपड चली गए तो यह सारे के सारे यहाँ से squeeze out हो जाएँगे stop loss trigger करके या खुद position close करके या liquidate होके तो वो ही यहाँ पर comparison है और in fact अगर हम यहाँ पर longs भी open करते हैं longs मतलब कि यहाँ पर यह वो वाली line है जो एक तरह से उन लोगों को denote करते हैं जो नोंने यह predict कर रखा है कि bitcoin की price उपड जाएगी और अगर आप दोनों का comparison देखेंगे तो यहाँ पर longs जो हैं वो around 27,800 पर हैं और जो shots हैं वो around 42,000 आप माल लीज़ें तो almost significant का difference है मतलब यहाँ पर shots जो है longs से जादा है तो इसलिए बहुत जादा probability यह कि हमको बहुत जल्दी bitcoin की price के अंदर uptrend देखने को मिल सकता है price यहाँ से jump कर सकती है लेकिन दोस्तों इसका मतलब यह नहीं है कि bitcoin का bottom आ गया है तो दोस्तों यहाँ पर कुछ possibilities हैं जो यहाँ पर हो सकती है पहली possibility हो सकती है कि bitcoin की price यहाँ आएगी 200 MA की जो line है उसको touch करेगी break करते हैं नीचे चले जाएगी 2600 2700 और maybe 3000 लोग बहुत जादा panic में भी आएंगे वाँ पर लेकिन क्योंकि 3000 mentally एक लोगों का काफी अच्छा support बना हुआ है लोगों ने बहुत जादा bids भी वाँ पर open कर रखे होंगे जैसे अगर आपको हमको लेके जाए या फिर possibly 5000 डॉलर्स तक और अगर सही में यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर आपको comparison दिखा रहा था 2013 का और 14 का और अभी current जो चल रहा है उसके according अगर possibly यह bottom है तो यह भी possibility कि यहाँ से हमको धिरी धिरे uptrend देखना को मिल जाएगा लेकिन यह possibility यहाँ पर यह भी है दोस्तो कि bitcoin की price यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि यहाँ से नीचे गिरे वापस bounce back करके उपर है 5000 डॉलर्स तक reach करे और फिर वापस उसके बाद downtrend में आ जाए और वहाँ पर अपना final जो bottom है वो close करे वो हो सकता है 3000 डॉलर्स के नीचे हो हो सकता है 2500 डॉलर्स के भी नीचे हो यह possibilities है तो दोस्तो currently मेरे को यह अभी scenarios और possibility दिख रही है और इसका मतलब यह नहीं कि exactly यह situation में सारी चीज़ होंगी इसी तरह से series होगी बट यह है कि जो सामने numbers हैं जो charts दिख रहे हैं जो past की history है उसके according यह दो possibilities है मेरे को यह आपर देख रहे हैं जो हो सकती है हम इस situation के अंदर क्या कर सकते हैं हम कभी भी यह sure नहीं हो सकती है कि exactly जो हम चीज speculate कर रहे हैं वो होगी की नहीं होगी technical analysis within minutes change होता है जैसे price numbers change होते हैं उपर नीचे होते हैं volume में change आता है फटाफट अभी जो मैं चीज बोल रहा हूँ maybe next 2-3 hours के अंदर change हुजा है maybe एक दिन के अंदर change हुजा है तो technical analysis में हमेशे ही होता है constantly charts को देखना होता है उसके according आप presume करते हैं कि next क्या हो सकता है अब क्या हो सकता है यह change हुए तो इससे ही होगा तो यहाँ पर हम basically दोस्तों क्या चीज कर सकते हैं यहाँ पर we have to be prepared एक तो जैसे मैं आपको हमेशा यह बोलता हूँ profit मिले profit ले लो dump जब आएगा तब वह पिस अच्छे coins को pick करो uptrend आएगा 5% के उपर जो भी मिलता है उसको ले लो शांती से बैठ जाओ लालच में मतर रहो कि मैं किसी coin को खरीद लूँगा और वो क्योंकि अच्छा perform कर रहा है तो इतना लंबा hold करूँ कि मैं को सीधर 200% का profit दे दे वो ऐसे market में possible नहीं है वो bull market में possible था यहाँ पर और यहाँ पर आप में से काफी लोगों ने कमाया भी होगा और देखा भी होगा और वो ही thinking अभी भी चल रही है तो इतने time से जो मैं आपको बोलता हुआ रहा हूँ downtrend में जब नीचे आएगा खरीदो उपर जैसे देख रहा है profit मिलते ही book करो बहार निकल जाओ तो यहाँ पर दूस्तों मैं आपको यह बोलूँगा just be prepared यहाँ पर हमको थोड़ा सा downtrend देखने को मिलता है और अगर उसकी possibility और बढ़ती जाती है shit coins के नदरम कभी भी entry नहीं लेंगी कि वो बहुत ज़दा risky होते हैं जाद तर वो शिर्फ pump groups जो होते हैं उसको pump ही करते है quick profit के लिए तो वहाँ पर हम उसमें entry ले सकते हैं और जब यहाँ पर uptrend आएगा we have to take profit जब तक हमको यह confirmation नहीं मिलता कि अब bitcoin का uptrend finally चालो हो गया जहाँ पर आगे हमको healthy growth देखने को मिलेगी और अब bitcoin का bottom जो है वो यहाँ पर बन चुका है जब तक वो confirmation नहीं मलता बाकि जो काफी लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या मुझे bitcoin purchase कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो मैं आपको यही चीज़ बूलूगा अगर आपको bitcoin purchase करना है तो already bitcoin की price काफी नीचे है अगर आप चाहते हैं definitely इस price के उपर भी purchase कर सकते हैं but still there is a possibility कि हम इससे भी lower जा सकते है 2700 डॉलर मेभी या मेभी उससे भी नीचे चले हैं you never know तो उस चीज़ के लिए अगर आप wait कर सकते हैं तो obviously या तो आप wait करें या तो आप wait करें एकदम bottom का कि bitcoin की price नीचे है और फिर जब recover करें और healthy movement देखने को मिले तब आप enter करें या फिर अगर चाहें आप तो अभी current rate के अंदर भी enter कर सकते हैं और better आप अपने जित्ता भी आपको invest करना है उसको divide कर लिजे दो पार्ट के अंदर आधा भी खरीद लिजे और आधा जब और नीचे गड़ जाएगा एकदम bottom आपको लगेगा वहाँ पर आप उसको खरीद सकते हैं तो overall दोस्तों यह update हो गया मेरी तरफ से bitcoin को लेके और possibly यहाँ पर काफी अच्छा है एक हमको jump देखने को मिलेगा वो $500 से लेके $1500 की बीच में कुछ भी हो सकता है especially यह 200MA line को देखते हुए और जिस तरह से past का bitcoin के अंदर चीज़े रही है उसके according प्लस यह जो इतने ज़्यादा यहाँ पर shots open है यह squeeze होने ज़रूरी है और सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने आपको बताए कि जो mental thinking एक तरह से according 3000 पे काफी सारे लोग अभी एक तरह से depend कर रहे है या फिर 3000 डॉलर का होता है वो देखना बाकी है तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही आई होप यह वीडियो आपके लिए useful हो और आपको कुछ नया सीखने को मिला हो बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरू कर दियेगा और चैनल पर बोल रहा हूं स्राटिंग में भी बोला था और अगर आपने जॉइन नहीं करें टेलिग्राम के उपर भी जॉइन कर सकते हैं वा न्यूज अपडेट सिग्नल सारी चीज़े हम रेगुलर्ली देते रहते हैं तो अभी क्लिए दोस्तों बस इतना ही जल्दी और वीडियो ल